mis interview में पूछा गया एक अजीब सा प्रश्न। ये प्रश्न है कि आपको वो cell Count करने हैं जिनकी वैल्यू जीरो से ज़्यादा है, लेकिन साथ में आपको वो cell Count नहीं करने जिसमें वैल्यू डेसिमल में है। कहने का मतलब 10.25 या आप ये भी कह सकते हैं 15.67, इस तरीके की जिनमें डेसिमल वैल्यूज आ रही है वो cell Count नहीं होने चाहिए। तो ये सुनने में आपको ये प्रश्न आसान लग रहा है, लेकिन ये इतना आसान है नहीं, क्योंकि आप करने बैठेंगे तब आपको समझ में आएगा कि आप इस क्वेश्चन में फंस रहे हैं। तो चलिए जानते हैं कि ये प्रश्न किस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। तो चलिए एक बार प्रश्न में आपको और बता देता हूं, count cell has greater than zero value, यानी कि वो cell हमें Count करने हैं जिसमें वैल्यू जीरो से ज्यादा है, but not count that cell which has decimal value, यानी कि साथ में वो Count नहीं करना है जिसमें वैल्यू डेसिमल में हो। तो देखिए सबसे पहले आप ये समझिए कि टोटल cell यहाँ पे कितने हैं जो फील्ड है। देखिए उनका Count है 72 और जीरो वाले कितने हैं, मैं इनको सेलेक्ट कर लेता हूं, तो ये है 6। और मैं अगर डेसिमल वालों की बात करूं तो ये टोटल कितने आ रहे हैं, ये है मेरे 8। तो अगर मैं बात करूं नॉर्मली मेरे टोटल cell हैं 72, ओके, उसमें से जो जीरो वाले हैं वो हटा दें तो वो कितने हैं 6, और जो डेसिमल वैल्यू है वो है 8। तो मेरा जो आंसर यहाँ पे आना चाहिए वो 58 आना चाहिए, लेकिन ये किस तरीके से आएगा उसका हम प्रोसेस जानते हैं। तो देखिए ऐसे cell Count करना जो कि जीरो से बड़े हैं वो बहुत आसान है। तो सबसे पहले हम लिखते हैं उसके लिए formula equal to count if. अब देखिए Count IF हमने यहाँ पे इसलिए सेलेक्ट करा है कि यहाँ पे हम एक कंडीशन के साथ से यहाँ पे Count करा सकते हैं। अब वो कंडीशन क्या होगी कि जो भी वैल्यू है वो ग्रेटर देन जीरो है जहाँ पे ये उसको Count कर ले। तो देखिए रेंज क्या रहेगी, रेंज हमारे पूरी जिसमें हम ये चेक करना चाह रहे हैं कि कौन सी वैल्यू जीरो से बड़ी है या कम, कॉमा। अब क्राइटेरिया हमारा क्या है कि इन सभी वैल्यू में से जो भी जीरो से बड़ी है, ठीक है, यानी कि ग्रेटर देन जीरो हमारी कंडीशन है। तो आप देखिए ग्रेटर देन जीरो इस तरीके से नहीं लिख सकते। अगर मैं इसे बंद करके एंटर करना चाहूं तो देखिए एरर देगा। क्यों? क्योंकि ग्रेटर देन जो ये साइन है ये एक स्ट्रिंग साइन है, और स्ट्रिंग और यहाँ पे जब हम ये इस तरीके का टेक्स्ट वैल्यू दे रहे हैं तो इसको समझ नहीं पा रहा कि एक्चुअली कंडीशन क्या है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जब भी हम स्ट्रिंग देते हैं तो उसको डबल कोट में देते हैं, लेकिन अगर मैं एंटर अभी भी मारूं तो फिर भी ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि फिर वही प्रॉब्लम आ रही है कि टेक्स्ट और स्ट्रिंग को एक साथ हम नहीं दे सकते क्योंकि यहाँ पे एक साइन आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको तो हमने स्ट्रिंग में लिख लिया, लेकिन इसके बाद यहाँ पे हम एक एंड ऑपरेटर का साइन दे देंगे, ठीक है। अब ये यहाँ पे हमारा एक्सेप्ट कर लेगा। अब मैं एंटर करूं तो, तो देखिए अभी इसने Count करे हैं 66 cell, जितने भी जीरो वाले थे वो इसने Count नहीं करे, और उसके अलावा 72 माइनस सिक्स यानी कि जो जीरो थे वो उसने हटा दिया और हमें 66 यहाँ पे आंसर दे दिया। अब ये तो हमारा हो गया, लेकिन यहाँ पे वो वैल्यू भी आ गई है जो डेसिमल में है, लेकिन हमें वो Count भी हटाना है जो कि सेल्स डेसिमल वाले हैं। अब इसे हम Count कैसे करेंगे वो देखते हैं, लेकिन उससे पहले मैं इसको हटा देता हूं क्योंकि जो मैं अब आपको सिखा रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
देखिए मैं आपको सबसे पहले उदाहरण की तरह समझाता हूं कि किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूं, मैं यहाँ पे हर एक वैल्यू को डिवाइड करूंगा वन से, और हम इसको डिवाइड भी किससे करेंगे, मॉड फॉर्मूले से। अब मॉड फॉर्मूला करता क्या है, देखिए equal to mod returns the remainder after a number is divided by divisor, यानी कि ये डिवाइड करने के बाद जो भी बचा रिमाइंडर होगा वो हमें देगा। तो मॉड ब्रैकेट ओपन नंबर मान लीजिए एक प्रॉपर वैल्यू, ठीक है, कॉमा, और मैं इसे वन से डिवाइड करता हूं, ब्रैकेट बंद, एंटर, ठीक है। किसी भी अगर प्रॉपर यानी कि एग्जैक्ट वैल्यू को आप डिवाइडेड कराएंगे वन से तो रिमाइंडर ऑब्वियस बात है जीरो ही बचने वाला है। लेकिन अब देखिए इक्वल टू मॉड, अब हम किसी Decimal Value का एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए मैंने इसका लिया और उसको मैंने डिवाइड कराया वन से, ब्रैकेट बंद। अब देखिए क्या अंतर दिख रहा है आपको यहाँ पे। आपको अंतर यह दिख रहा है कि जो Decimal Value थी उसमें जो रिमाइंडर है वो पॉइंट के बाद रह गया है कुछ, यानी कि कुछ इस तरीके से हम किसी भी Decimal Value को अलग कर सकते हैं। तो यहां से हमें यह समझ आता है कि जो जीरो है वो हमें Count नहीं करना और जो भी ग्रेटर देन जीरो आता है उसे हमें Count कराना है, जिससे कि हम एक Decimal वैल्यूज का Count ले लेंगे और माइनस करा देंगे अपनी पहली वाली कैलकुलेशन से, ठीक है। तो यहां पे अब हम अपना पूरा Formula लिखते हैं इक्वल टू मॉड। अब इसमें हम एक सिंगल नंबर नहीं देंगे, हम अपनी पूरी रेंज दे देंगे, ठीक है। उसके बाद कॉमा वन ब्रैकेट बंद। अब देखिए यहां पे होगा क्या, सिर्फ इतना Formula काम नहीं करेगा। अगर आप यहाँ पे एंटर मारेंगे तो ये काम नहीं करेगा क्योंकि ये अरे पे काम नहीं करता है। देखिए इसने एरर दे दी तो मैं इसे बैक कर लेता हूं। अब देखिए इसके बाद आपको क्या करना है, एक कंडीशन लगानी है IF की, ठीक है। IF ये जो लॉजिकल टेस्ट हमने किया है ये अगर ग्रेटर देन जीरो है, यानी ये हर वैल्यू को यहाँ पे चेक करेगा और जहां पे भी हमें वैल्यू जीरो से ज्यादा मिले तो क्या हो, वन Count हो जाए। अब देखिए इससे हो क्या रहा है और फॉल्स में हम कुछ नहीं कर रहे। हो क्या रहा है यहाँ पे कि जब भी हम डिवाइड करेंगे हर एक नंबर को तो जो Decimal Value है वो हमें जीरो पॉइंट कुछ रिजल्ट देगी। जैसे अगर मैं 25.56 को डिवाइड करूं वन से तो रिमाइंडर आएगा 0.56, यानी कि वो जीरो से बड़ी है और जैसी वो आएगा तो ये इसे Count कर लेगा, ठीक है। ऐसी अगर मैं सारी डेसिमल की यहाँ पे Count करूं तो वो होता है एट, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, इसके आगे एक Formula लगा दूंगा Count, ठीक है। अब ये Formula भी हमारा काम करेगा। मैंने ब्रैकेट ओपन कर लिया और मैं यहाँ पे क्लोज भी कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं करता हूँ एंटर। देखिए मैंने आपको कहा था कि जितनी भी Decimal वैल्यूज हैं उनका जो cell Count है वो है एट, जो कि मुझे यहाँ पे मिल गया। अब हम क्या करते हैं, जो मैंने पहले Formula लिखा था जिसमें कि हमने वो सारे cell Count कराए थे जो कि जीरो से ज्यादा थे, इक्वल टू Count IF, ठीक है। Count IF, इसके बाद रेंज क्या रहा है तो रेंज हम पूरी दे देंगे। क्राइटेरिया हमने किस तरीके से लिखा था, डबल कोट ओपन करे थे, ग्रेटर देन, फिर इसे क्लोज, फिर ये एंड ऑपरेटर और साथ में जीरो, कि जो भी हमारी जीरो से ज्यादा बड़ी वैल्यू हो वो Count होके यहाँ पे आ जाए। तो ये 66 आ रहा है। अब देखिए 66 में जीरो वाले नहीं है, अब हम 66 में से भी ये 8 हटा दे तो हमारा वो एग्जैक्ट Count आ जाएगा जो कि हमारा प्रश्न कह रहा था कि आप जीरो से बड़ी वाली वैल्यू Count करें लेकिन उसमें डेसिमल वाले cell नहीं होने चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, हम F2 प्रेस करेंगे और इस पूरे को कॉपी कर लेंगे यहाँ से और ऊपर जाएंगे, यहाँ पे भी F2 प्रेस करेंगे और इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे पहले, ठीक है। उसके बाद लगा देंगे माइनस का यहाँ ऑपरेटर और यहाँ पे एक ब्रैकेट ओपन कर देंगे जिससे कि हमें अलग अलग दिखाई दे। तो देखिए इस पहले वाले रिकॉर्ड से हमारा आंसर आ रहा था 66 और इससे आ रहा था 8। तो 66 माइनस एट कितना होता है, 58। मैं एंटर करता हूं। तो जो कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि सारा जो cell है उसके Count है 72, उसमें से अगर हम जीरो वाला Count हटा दे तो वो होता है 66 और उसमें से भी अगर हम डेसिमल वाला Count हटा दे तो होता है 58, यानी कि हमारा ये आंसर आ गया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और कमेंट करना ना भूले इस वीडियो पे, और आपको बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।